दोस्तों welcome my YouTube channel again. मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। 30 एम्पेयर का dcregulator बना के दिखाया है, मतलब कि दिखाया है और कैसे बनाना है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। देखिए धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ेगी और जितनी वोल्टेज आप इनपुट में देंगे उससे एक वोल्ट कम आपको मिलेगी यहाँ पर, आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देख लीजिए। ठीक है, काफ़ी देखिए बैटरी की वोल्टेज अगर 12.5 है इनपुट में, अगर इनपुट जो दे रहे हैं तो आउटपुट में 11.5 मिलेगा, यानी एक वोल्ट का अंतर यहाँ पे आपको मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि इतना लॉस यहाँ पर होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर, लेकिन 30 एम्पियर तक दोस्तों, 30 एम्पियर करंट बहुत बड़ी बात होती है उसको कंट्रोल कर पाना। तो ये रेगुलेटर काफ़ी आसान तरीके से बनाया गया, बहुत आसान तरीके से, मैं ज़रूर आपको सिखाऊंगा। देखिए two S C two nine three zero ये जो हमने यूज़ करा है पावर ट्रांजिस्टर बोलते हैं इसको, ठीक है। और ठीक है, देख काफ़ी बड़ी हीट सिंक यूज़ करिए क्योंकि ये हीट बहुत यहाँ पर जनरेट करेगा, ठीक है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा ही एम्पियर के डीसी करंट को रेगुलेट कर रहे हैं, तो ये इतना आसान नहीं है, ठीक है, मतलब कि बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होगी, तो बड़ी हीट सिंक। आप देख सकते हैं ये जो बाइक की सेल्फ की मोटर होती है इसको रेगुलेट करा के दिखा रहा हूँ, ये 20 एम्पियर करंट से चलती है, ठीक है। तो देखिए पीछे कुछ भी नहीं है, बस जो कुछ आपको कंपोनेंट्स दिख रहे हैं वो ठीक इसके ऊपर हैं, जो कि आपके आप लोग को दिखाई दे रहे हैं। अभी देखिए, अभी मीटर मेरा केवल 10 एम्पियर तक ही बता सकता है करंट को, तो मैं आप लोग को 10 एम्पियर तक की रेंज में ही चला करके दिखा देता हूँ। इनपुट लगाएंगे यहाँ से इस तरीके से, और देखिए इनपुट लगाते ही यहाँ पर पॉइंट फोर यानी हाफ एम्पियर जाने लगे। धीरे धीरे बढ़ाऊंगा मैं तो देखेंगे आपकी मोटर 6 एम्पियर से स्टार्ट होती है चलनी। देख सकते हैं कितनी हैवी मोटर है, और देखिए 8 एम्पियर आ गया। अब मोटर जो ये मीटर के वायर हैं दोस्तों गर्म होने लगेंगे, बहुत पतले वायर हैं, तो देखिए 10 एम्पियर करंट भी चला गया। बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन दोस्तों हीट बहुत जनरेट होगी, तो हीट सिंक आप लोग को हमेशा एल्यूमिनियम की यूज़ करनी है और बड़ी से बड़ी हीट सिंक यूज़ करनी है। देख लीजिए बाइक की मोटर है, कंट्रोल करना इतना ईजी नहीं होता है इतने ज़्यादा करंट को, बार बार बता रहा हूँ एक चीज़। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा फ्लैक्स वायर जो है हमारे बहुत ज़्यादा जो है नरम हो गए हैं, फ्लेक्सिबल हो गए और काफ़ी गर्म भी हो गए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। और बाइक को, मोटर को देखिए, इसकी साउंड सुनिए आप। तो दे, दोस्तों देखिए इतना यूज़ करने के बाद जो गर्म है, काफ़ी गर्म है, आप इस पर उंगली नहीं लग पा, रख पाएंगे, इतना गर्म है। तो हीट सिंक आप लोग को अच्छी से अच्छी इसलिए चाहिए ही। और आईसी जो है 317 टी, ये वाली हीट नहीं होगी आईसी, क्योंकि आईसी में करंट नहीं जा रहा है, जो करंट जा रहा है वो बेसिकली हमारे पावर ट्रांजिस्टर से ही जा रहा है, ठीक है। तो आईसी इतनी गर्म नहीं होगी, लेकिन मैंने फिर भी उसको हीट सिंक पर लगाया है, ठीक है। देख लीजिए अभी मैं इसको देखिए पहले बैटरी से चलाया था, अब मैं चला के दिखा रहा हूँ आप लोग को इससे अडॉप्टर से। ये देख सकते हैं आप, ये जो हमने यूपीएस के ट्रांसफार्मर से बनाया था उससे चला के दिखा रहा हूँ। देखिए तो देखिए बहुत अच्छे से बिल्कुल स्मूथ चल रहा है। सबसे बढ़िया बात है दोस्तों, regulator हमारा स्मूथ चलना चाहिए, वही हो रहा है, स्मूथ चल रहा है काफ़ी अच्छे से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और 30 एम्पियर तक ये जो है मतलब जो उसकी रेंज है ट्रांजिस्टर की, वो 30 एम्पियर है, तो ये ओवरऑल 30 एम्पियर तक करने के लिए काम करेगा। दोस्तों इस तरीके से वीडियो है ये, solarpanel पे भी बहुत अच्छे से काम करेगा। मैं वीडियो डालता रहूँगा इससे रिलेटेड। आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब की दोस्तों, और इतना वीडियो आपने देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए के जाइएगा, वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो ठीक है। तो सब कुछ चलता है इससे। जब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है।